Good morning students. Last video में जो हमने फोर्टीन चैप्टर स्टार्ट किया था chemical effects sorry chemical effects of electric current, आज हम वो कंटिन्यू करेंगे। ये चैप्टर बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आपको ध्यान से रीड करना है और आपको इस चैप्टर में पूरी अच्छी तरह से कॉन्सेंट्रेट कॉन्सेंट्रेट करना है। इसलिए आज हम वही चैप्टर कंटिन्यू करेंगे अच्छी तरह से कॉन्सेंट्रेटली। We can use another effect of electric current to make another kind of testers. हमने लास्ट वीडियो में जो हमने हीटिंग इफेक्ट के बारे में पढ़ा था कि जैसे ही उसके फिलामेंट्स, कोई भी टेस्टर के फिलामेंट्स होते हैं वो हीट यानी कि हीट प्रोड्यूस करते हैं और हीट के थ्रू जो बल्ब होता है वो ग्लो होता है। और आज हम क्या क्या इलेक्ट्रिक करंट के थ्रू मैग्नेटिक इफेक्ट्स प्रोड्यूस होती है, तो आज हम वही डिस्कस करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे एक एक्टिविटी यानी कि इंफॉर्मेशन दी हुई है कि आप एलईडी जानते होंगे। In place of the electric bulb in the tester of figure, जैसे यहाँ पे दिए हुए ऐसे इलेक्ट्रिक बल्ब होते हैं, एलईडीज होती है। LED glows even when a weak electric current flow through it. जो एलईडी होती है उसके अंदर थोड़ा बहुत करंट स्लो भी होता है तो भी वो वीक करंट होता है तो भी वो ग्लो होती है। There are two wires called leads, जो इसके अंदर दो वायर्स होते हैं जिसे हम लीड्स कह सकते हैं। अटैच टू एन एलईडी, जो एलईडी से अटैच्ड होते हैं। One lead is slightly longer than the other. Remember that while connecting to a circuit, जो इन दोनों में से एक वायर होता है, एक लीड होती है वो थोड़ी बड़ी होती है एक दूसरे से। The longer lead is always connected to the positive terminal of the battery. जो इसमें दोनों में से एलईडी के दो जो टर्मिनल्स होते हैं, सॉरी दो लीड्स होती हैं, उनमें से जो लंबी लीड्स होती है वो ऑलवेज पॉजिटिव टर्मिनल से ही कनेक्ट होती है बैटरी के, और टू जो शॉर्टर लीड्स होती है वो नेगेटिव टर्मिनल, जो बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल होता है उससे अटैच होती है। तो उसके लिए यहाँ पे एक एक्टिविटी दी हुई है। आपको क्या करना है मैं इसे ही बता देती हूँ। आपको एक टेस्टर लेना है और आपको यहाँ पे एक बैटरी बैटरी को अटैच करना है। उसका आप एलईडी लोगे यहाँ पे तो भी चलेगा। तो यहाँ पे एक एलईडी है, उसके दो टर्मिनल्स है, उसमें से पॉजिटिव टर्मिनल, पॉजिटिव जो लॉन्गर टर्मिनल होगा, लॉन्गर लीड होगी वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल में अटैच होगा, और जो नेगेटिव छोटा शॉर्ट लीड होगी वो नेगेटिव टर्मिनल से अटैच होगा। और यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपको एक बड़ा सा वायर लेना है, जो आप एलईडी से कनेक्ट एक बड़ा सा वायर लेना है, और यहाँ पे आपको एक होका यंत्र जिसे हम कंपास बॉक्स बोल सकते हैं, जो हमें जिसके अंदर नीडल हो जो हमें डायरेक्शन बता सके, वैसा आपको इसके ऊपर वायर को एक रैप कर देना है पूरा। और उसके बाद आप जैसे ही बैटरी स्टार्ट होगी तो यहाँ पे बल्ब, जो बल्ब होगा यानी जो एलईडी होगी, बल्ब होगा, टेस्टर होगा, वो ग्लो होना स्टार्ट करेगा। और इसके अंदर जो यहाँ पे कंपास बॉक्स होगा उसके अंदर जो नीडल होगी वो भी हमें डायरेक्शन बताना स्टार्ट करेगी। तो ये किसके थ्रू होगा, होता है, इसके अंदर कौन सी इफेक्ट आती है कि जो इसके अंदर तो हमने करंट पास ही नहीं किया है, तो इसके अंदर कौन सी इफेक्ट आई कि जिसके थ्रू ये जो कंपास बॉक्स है डायरेक्शन बताने वाला वो मूव करने लगा। तो, तो इसके अंदर जैसे ही हम करंट पास होता है इलेक्ट्रिक करंट, तो मैग्नेटिक थोड़ा बहुत मैग्नेटिक पावर प्रोड्यूस होता है और मैग्नेटिक इफेक्ट के थ्रू ही जो कंपास नीडल होती है वो मूव करती है और डायरेक्शन हमें फाइंड करके देती है। तो यहाँ पे यही एक्टिविटी में दिया हुआ है, आप ये घर पे परफॉर्म कर सकते हैं इजीली, अगर स्कूल में पॉसिबल होगा तो हम वो करेंगे। और यहाँ पे आपको ऐसे टेबल दिया हुआ है जिसके अंदर आपको यहाँ पे मटेरियल दिए हुए हैं, जैसे कि लेमन जूस, उसके अंदर आपको टेस्टर्स रखने हैं और जो कंपास बॉक्स भी आपको उस रैप करके रखना है। यहाँ पे जो यहाँ आपको लेमन जूस रखना है, विनेगर रखना है, जो भी रखो वो यहाँ पे रखना है। यहाँ पे बैटरी अटैच करनी है और यहाँ पे कंपास बॉक्स को रैप करके रखना है। और जैसे ही आप लेमन जूस के अंदर रखोगे तो उसके अंदर करंट पास होगा, तो यहाँ पे का जो नीडल होगी वो आपको डिफ्लेक्शन करना शो दिखाई देगी। अगर दिखाई दे तो यहाँ पे यस लिखना है और जो यहाँ पे यस आएगा तो वो ऑब्वियस है कि वो इलेक्ट्रिक का गुड कंडक्टर होगा। और जो आपने टैप वाटर है वो भी होगा, मिल्क है तो मिल्क जिसके अंदर करंट पास नहीं होगा तो वो कंपास नीडल भी डिफ्लेक्शन नहीं शो करेगी, तो वो पुअर कंडक्टर हो जाएगा। ऐसे ही आपको ये टेबल फिलअप करना है और आप ये घर पे परफॉर्म कर सकते हो easily. Actually under certain conditions most materials can conduct. ऐसा होता है कि सम सिचुएशन के अंदर मोस्ट ऑफ मटेरियल्स होते हैं वो कंडक्टिविटी दिखाते हैं, गुड कंडक्टर ही होते हैं। That is why it is preferable to classify materials as good conductor and poor conductor instead of classifying and conductors and insulators. और ऐसे हम फेवरेबल्स के थ्रू हम क्लासीफाई कर सकते हैं मटेरियल्स को कि ये गुड कंडक्टर है या पुअर कंडक्टर है, या तो इंसुलेटर्स हैं या कंडक्टर। जो गुड कंडक्टर होते हैं उसे कंडक्टर्स कहते हैं और जो पुअर कंडक्टर्स होते हैं उसे इंसुलेटर्स कहते हैं। इसके थ्रू हम इजीली क्लासीफाई कर सकते हैं। We have tested the conditions of electricity through tap water. हम टैप वाटर के थ्रू ही हमने यहाँ पे टैप वाटर यानी कि जो बैटरीज के अंदर पानी आता है वो पानी, वो टैप वाटर के अंदर हमने यहाँ पे परफॉर्म किया। जो हम स्कूल में पॉसिबल होगा तो हम स्कूल में ये ट्राई करेंगे। और यहाँ पे एक उसके थ्रू एक इस कंडीशन के थ्रू यहाँ पे एक एक्टिविटी दी हुई है जिसके अंदर टैप वाटर नहीं बट डिस्टिल्ड वाटर यूज़ किया है, जो हम हॉस्पिटल्स में यूज़ किया जाता है, जो डॉक्टर्स एंड नर्स जो मेडिकल स्टोर के अंदर रखते हैं, वो डिस्टिल वाटर आपको यूज़ करना है। उसके अंदर आपको table clean water and dry plastic of rubber cup और उसके अंदर डालना है। उसके अंदर आपको टेस्टर यही सेम जो हमने यहाँ पे किया वो एक्टिविटी परफॉर्म करनी है। तो क्या हुआ, when salt is dissolve in distilled water, अगर आप वो डिस्टिल्ड वाटर के अंदर सॉल्ट मिक्स करोगे, वी ऑब्टेन सॉल्ट सॉल्यूशन, तो हमें सॉल्ट सॉल्यूशन मिल जाएगा। This is a conductors of electricity, और ये एक गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। आप डिस्टिल्ड वाटर के अंदर सॉल्ट डाल के उसे मिक्स कर दोगे और उसके बाद आप टेस्टिंग करोगे ये कंडीशन, ये सर्किट, तो ये ग्लो होगी और ये एक गुड कंडक्टर है, कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। The water that we get from sources such as taps, hand pumps, wells and ponds is not pure. जो हमें वाटर मिलता है टेप, हैंड पंप और वेल के अंदर, यहाँ पर हम जो भी हमारे घर पे आते हैं वो सारा प्योर वाटर नहीं होता है। It may contain several salt dissolve in it, तो उसके अंदर कितने सारे ऐसे सॉल्ट सॉल्ट्स मिक्स होते हैं। Small amount of mineral salts are naturally present in it, और उसमें नेचुरली भी उसके अंदर स्मॉल अमाउंट में मिनरल्स के थ्रू नेचुरली प्रेजेंट होता है। This water is thus a good conductor of electricity, और वो जो हमारे घर पे पानी आता है वो गुड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी के, इसलिए हमें बोलते हैं, हमें हमारे बड़े बोलते हैं कि हमें फ्री हैंड से या तो वेट हैंड से कोई भी इलेक्ट्रिक स्विच ऑन ऑफ नहीं करनी चाहिए। On the other hand distil water is free of salt and it is a poor conductor. और जो डिस्टिल वाटर होता है हॉस्पिटल के अंदर यूज़ किया जाता है, जो वाटर होता है डॉक्टर्स एंड नर्सेस यूज़ करते हैं, वो प्योर वाटर होता है, यानी कि उसके अंदर सॉल्ट्स थोड़ा बहुत भी नहीं होता है, तो वो एक, एकदम क्लीन वाटर होता है, प्योर वाटर होता है, तो वो पुअर कंडक्टर है। और हमारे घर पे जो पानी आता है वो गुड कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी का होता है। We have found that common salt when dissolve in it distilled water, और जैसे ही हम डिस्टिल वाटर के अंदर सॉल्ट मिक्स करते हैं तो वो कॉमन सॉल्ट तो वो सॉल्ट वाटर बन जाता है और सॉल्ट सॉल्यूशन बन जाता है, और उसके वजह से वो गुड कंडक्टर हो जाता है इलेक्ट्रिसिटी का। What are the other substance which when dissolve in distilled water, क्या क्या हम उसके अंदर मिक्स कर सकते हैं जिससे वो गुड कंडक्टर हो जाए इलेक्ट्रिसिटी का, तो वो आपको फाइंड करना है। ऐसी ही एक्टिविटी यहाँ पे दी हुई है जो आप घर पे एसिड के थ्रू, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के थ्रू उसके अंदर लेमन जूस मिक्स करके ये आप एक्टिविटी घर पे नहीं परफॉर्म कर सकते हो। ये हम स्कूल में अगर पॉसिबल होगा जाएँगे तो हम करेंगे। Most liquid that conductor electricity are solution of acid, base and salt, यानी मोस्ट ऑफ जो लिक्विड्स होते हैं वो गुड कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, क्योंकि उसके अंदर एसिड, बेस एंड सॉल्ट के सॉल्यूशंस होते हैं। जो एसिड, बेस एंड सॉल्ट के सॉल्यूशंस होते हैं वो सारे गुड कंडक्टर्स होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, इसलिए उसमें से इजीली इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है। When an electric current flow through a conducting solution does it produce an effect on the solution? क्या उसके अंदर हम करंट पास करेंगे तो उसके अंदर कोई भी ऐसे केमिकल प्रोडक्ट्स होंगे तो उसके अंदर कोई भी ऐसी इफ़ेक्ट आएगी, तो वो हम कौन से इफेक्ट आएगी उसके अंदर केमिकल इफेक्ट्स। हमने फिजिकल इफेक्ट तो आगे देखी, magnetic effects and heating effect, उसके बाद आती है केमिकल इफेक्ट्स इलेक्ट्रिक करंट। तो केमिकल इफेक्ट्स हम नेक्स्ट वीडियो में रीड करेंगे, लर्न करेंगे। बट आज हमने जो फिजिकल इतनी यहाँ तक कंप्लीट की है वो आपको अच्छी तरह से केयरफुली रीड करना है, कॉन्सेंट्रेटली, उसके बाद ही आपको ये उसके क्वेश्चन आंसर्स लिखने हैं। ओके, बाकी का पोर्शन हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.